रात के आठ बज चुके हैं, सात घंटे हो गए rahul gandhi से पूछताछ करते हुए। ये इस वक्त की बड़ी खबर है, सात घंटे से rahul gandhi से नेशनल हेराल्ड मामले को लेकर लगातार पूछताछ हो रही है। बीच में 45 मिनट का ब्रेक हालांकि मिला था, 45 मिनट का ब्रेक, रात के आठ बज चुके हैं, बड़ी खबर है, अभी तक पूछताछ हो रही है, आप समझिए। अब रात के आठ बज चुके हैं, नेशनल हेराल्ड केस में ईडी की पूछताछ, लंच से पहले तीन घंटे पूछताछ, फिर 45 मिनट का ब्रेक, फिर वो आ, sonia gandhi से मिलने गए थे, फिर वापस आए, फिर अब चार घंटे हो चुके हैं, रात के आठ बज चुके हैं, सात घंटे से पूछताछ हो रही है। समझिए ये पूरा मामला कितना पेचीदा हो चुका है। बीजेपी आरोप लगा रही है कि 50 लाख से 5000 करोड़, मतलब 2000 करोड़, और बल्कि संबित पात्रा तो बीजेपी तो कह रही थी 5000 करोड़ की अनुमानित संपत्ति है पूरे देश में एजेएल की। तो ये बिजनेस प्लान कौन सा था, कैसे हुआ, क्यों कांग्रेस पार्टी ने 90 करोड़ का लोन माफ कर दिया, इंटरेस्ट फ्री लोन दिया, नहीं दिया, किसके कहने पर लोन माफ हुआ, यंग इंडियन लिमिटेड जो बनाई गई उसमें कितना शेयर था, छिहत्तर percent share rahul gandhi, sonia gandhi, सारे सवाल। और देखिए सात घंटे, सात घंटे पूछताछ हो रही है, सात घंटे rahul gandhi से सात घंटे से पूछताछ चल रही है। बीच में ब्रेक मिला था 45 मिनट का नेशनल हेराल्ड केस में, लेकिन समझिए इस चीज को, लगातार जो आप सुबह से देख रहे हैं खबरें national herald case, national herald case, उसकी एबीसीडी एक बार मैं जल्दी से आपको बता देता हूं, कोई आपके जहन में सवाल नहीं रहेगा। नेशनल हेराल्ड केस की एबीसीडी जो बार-बार जो बार-बार सवाल उठाया जा रहा है कि 50 लाख रुपए से कैसे 5000 करोड़ की संपत्ति बन गई, यही है ना सवाल। पीछे वो एक बार आप पीछे एक बार वो ग्राफिक्स डाल दीजिए ताकि मैं आपको समझा पाऊं कि कैसे 50 लाख रुपए से 5000 करोड़ की संपत्ति वो बन गई, जैसा कि बीजेपी आरोप लगा रही है। वो कैसे हुआ, क्या हुआ, वो एक बार हम जल्दी से आपको बता देता हूं। ये देखिए, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा, कोई आपके सवाल आपके जहन में नहीं रहे। अश्विनी थोड़ा सा पीछे हो जाए, थोड़ा सा, बस यहां तक, यहां ये देखिए आप, एसोसिएट जनरल लिमिटेड अनुमानित संपत्ति 5000 करोड़, तीन इसमें मुख्य पार्ट है। एसोसिएट जनरल लिमिटेड, अश्विनी जी मुझे बता दीजिएगा कहीं गलत होता है क्योंकि आप लॉयर भी हैं।
नहीं नहीं,
दूसरा young India limited 5 lakh share capital, और तीसरा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। अब हुआ ये, इसको मैं एक मिनट के अंदर अंदर आपको समझा दूंगा पूरा क्या खेल है। हुआ यह कि एसोसिएट जनरल लिमिटेड को राष्ट्रीय कांग्रेस ने 90 करोड़ का लोन दिया। ये देखिए 90 करोड़ का लोन दिया, interest free loan. Associate general की हालत खराब थी, माली हालत खराब थी, अखबार बंद होने के कगार पर था, लेकिन उसके बावजूद 2008 में बंद हुआ, लेकिन 90 करोड़ के लोन के बावजूद 2008 में, लेकिन अभी अखबार बंद हो गया एसोसिएट जनरल लिमिटेड। 90 करोड़ का लोन एक कांग्रेस पार्टी ने पार्टी फंड से दिया, ऐसा आरोप है। 90 करोड़ का लोन, ये देखिए आ रहे हैं दो दो हजार के बंडल आ रहे हैं, आ रहे हैं, ये आ रहे एसोसिएट जनरल लिमिटेड के पास। अब एसोसिएट जनरल लिमिटेड के पास तो संपत्ति है 5000 करोड़ की, अब उसका क्या होगा? उसके लिए आरोप यह है कि एक कंपनी बनाई गई जिसका नाम है यंग इंडिया लिमिटेड 2010 में।
ये कंपनी बनाई गई 2008 में बंद हो गया छपना अखबार, associate general limited national herald. उसके बाद यंग इंडिया लिमिटेड एक कंपनी बनाई गई, इसकी शेयर कैपिटल ये देखिए आप यहां लिखी हुई है पांच लाख, मात्र पांच लाख रुपए शेयर कैपिटल इसकी, पांच लाख शेयर कैपिटल। अब हुआ यह कि कांग्रेस पार्टी को एजेएल से लेने नब्बे करोड़, तो कांग्रेस पार्टी ने राइट टू रिकवर, एक शब्द होता है राइट टू रिकवर, वो राइट टू रिकवर दे दिया एजेएल, ये यंग इंडिया लिमिटेड को, कि आप हमारे बिहाफ पर आप ये पैसा आप लीजिए, आपके ऊपर ये देनदारी हो गई। इसके बदले यंग इंडिया लिमिटेड ने राष्ट्रीय कांग्रेस को दिए पचास लाख, पचास लाख यंग इंडिया लिमिटेड ने कांग्रेस पार्टी को दिए। आरोप है जिसके एवज में क्या हुआ, एवज में यह हुआ कि एजेएल की सारी देनदारी जो कांग्रेस को देनी थी, एजेएल की सारी देनदारी चली गई यंग इंडिया लिमिटेड के पास। अब यंग इंडिया लिमिटेड को इसके बदले क्या मिला? यंग इंडिया लिमिटेड को इसके बदले मिला पूरा का पूरा एजेएल, पांच हजार करोड़ की जो अनुमानित संपत्ति फिलहाल है। हुआ यह कि फिर यंग एसोसिएट जनरल लिमिटेड ने, ये देखिए नौ करोड़ शेयर कहां जा रहे हैं, यंग इंडिया लिमिटेड, नौ करोड़ शेयर, दस रुपए का एक शेयर, ये नौ करोड़ शेयर फिर पहुंचे यंग इंडिया लिमिटेड। इसको अगर मैं एक बहुत सरल शब्द में दो लाइन में समझाऊंगा, एक बार इसका वाइट करिए, एक बार वाइट करिए इसको, सिर्फ दो लाइन में समझाऊंगा। कांग्रेस पार्टी ने दिया नब्बे करोड़ का लोन एसोसिएट जनरल को, एसोसिएट जनरल का नब्बे करोड़ का लोन अपने सर पर ले लिया यंग इंडिया लिमिटेड ने, और फिर यंग इंडिया लिमिटेड का लोन माफ कर दिया कांग्रेस पार्टी ने। अश्विनी जी आप तो हंस रहे हैं, आप समझाइए ना मेरे को क्या गलत है इसमें।
नहीं, पहली बात
मतलब कांग्रेस पार्टी ने नब्बे करोड़ का, नब्बे नहीं, नब्बे करोड़ नहीं, नहीं नब्बे करोड़ नहीं, पचास लाख दे दिए थे, पचास लाख दे दिए थे, तो 89 करोड़ 50 लाख, लगभग नब्बे करोड़ का लोन माफ कर दिया।
पचास लाख, हाँ।
मतलब सिर्फ पचास लाख रुपए देकर यंग इंडिया लिमिटेड, जिसके डायरेक्टर राहुल गांधी, जिसमें 76% हिस्सेदारी राहुल गांधी sonia gandhi जी की है, और यंग इंडिया लिमिटेड मालिकाना हक पांच हजार करोड़ की संपत्ति का यंग इंडिया लिमिटेड के पास आ गया। पैसे खर्चे सिर्फ पचास लाख। बताइए अश्विनी जी, गलत बता रहा हूं?
देखिए पहली बात तो <laughs> पहली बात तो आप इसमें जो सर्किल दिखा रहे हैं, एक कहावत है ना कि दाल में कुछ काला है, ये दाल में कुछ नहीं काला, ये पूरी ये दाली पूरी काली काली है।
हां बताइए। हाँ हम्म, ये नब्बे करोड़ आए ना इधर,
हाँ देखिए ये जो नब्बे करोड़ यहां जा रहे हैं आपको नीचे दिख रहे हैं, ये कायदे से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को नब्बे करोड़ रुपए देने का एजेएल को अधिकारी नहीं है।
हाँ ये नब्बे करोड़
क्यों? क्योंकि पॉलिटिकल पार्टी पब्लिक कॉज के लिए बनाई जाती है, पब्लिक वेलफेयर के लिए बनाई जाती है, और संविधान में जो प्रोविजन है, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में प्रोविजन है कि हम आपसे जो चंदा लेते हैं, भाई पॉलिटिकल पार्टी कैसे चलती है? जनता पार्टी फंड, पार्टी फंड कहां से?
पार्टी फंड।
जनता से आता है। उनको उसमें टैक्स एग्जम्पशन मिलता है। वो टैक्स एग्जम्पशन इसलिए मिलता है पॉलिटिकल पार्टियों को, जो हमारे पास पैसा आ रहा है वो केवल केवल जनता के हित में काम आएगा।
आप ये कह रहे हैं कि ये फंड से लोन, कोई पॉलिटिकल पार्टी लोन नहीं दे सकती, ये कहां लिखा है?
लोन देना ही गलत है, बिल्कुल नहीं दे सकती। ये लोन अरे section 29 of the representation of people है जिसमें बाकायदा ओथ ली जाती है।
अच्छा, कोई पॉलिटिकल पार्टी लोन नहीं दे सकती है।
मैं तो मैं तो कह रहा हूं कभी तक कोई इसको लेके पॉलिटिकल कोर्ट में नहीं गया, नहीं तो कांग्रेस की मान्यता रद्द करने के लिए जो सबसे बड़ा प्रूफ है ये जो आप पैसा दिखा रहे हैं, ये पार्टी को लोन देना, ये जो आपने एजीएल को लोन दे दिया, लो एजीएल को जो interest free loan, अरे भाई बड़ी सीधी सी बात है, हम लोग पॉलिटिकल पार्टियां दस रुपए बीस रुपए सौ रुपए की पर्ची काटती हैं, क्या कह के काटती हैं कि हम जनता के हित में काम करेंगे, हम चुनाव लड़ेंगे, हमको इसलिए टैक्स रिबेट मिलनी चाहिए।
एजेएल को लोन दिया, interest free loan, हाँ ठीक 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 ठीक, हम्म ठीक, हाँ।
तो ये टैक्स फ्री पैसा, टैक्स फ्री पैसा किसी आप एक कंपनी को दे ही नहीं सकते।
हाँ। हम्म ठीक है, उसके बाद, उसके बाद
पहला तो ये इसी के आधार इसी के इसी के आधार पर इनकी मान्यता रद्द हो जानी चाहिए।
अच्छा,
दूसरा, आपने पहला गलती वहां किया, जो दूसरा आपने एक नई एक, मैं तो इस young India limited Rahul Gandhi,
ये young India limited, Rahul Gandhi director, 76% share holding Rahul Gandhi और sonia gandhi, 38%, 38%।
ये कंपनी अपने आप में कंपनी एक्ट का वायलेशन कर रही है।
कैसे?
ये शेल कंपनी है, मैं तो इसको कहता हूं शेल कंपनी है। क्यों?
यंग इंडिया
यंग इंडिया ये अपने आप में शेल कंपनी है।
वो तो रजिस्टर्ड है, वो तो नॉन प्रॉफिट चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, वो तो कंपनीज एक्ट में रजिस्टर्ड है।
नहीं नहीं रजिस्टर नहीं नहीं वो तो कांग्रेस भी, अरे वो तो कांग्रेस भी रजिस्टर्ड है, कांग्रेस रजिस्टर होकर भी ये काम कर रही है।
नहीं, मुझे ये बताइए, अब ये कंपनी बनाई, ये इसकी शेयर कैपिटल 5 लाख, 5 लाख शेयर कैपिटल इसकी, लेकिन इसने 50 लाख दे दिए कांग्रेस को कि एजेएल का लोन आप, आप चुकाओ, फिर कांग्रेस ने लोन माफ कर दिए,
पांच लाख, हाँ, कांग्रेस को, हाँ। तो कहने का मतलब कि एक गरीब आदमी जिसके पास खुद ही खुद पांच लाख रुपए है, वो नब्बे करोड़ को लोन कैसे देगा?
5 लाख रुपए हैं, वो 90 करोड़ का लोन देगा, चुकाएगा, वो, वो एजेएल से लेगा, राइट टू रिकवर।
बड़ी सीधी सी बात भाई, जिसकी औकात राइट टू रिकवर नहीं तो जिसकी औकात खुद की अपनी कोई औकात नहीं है, वो लोन कैसे दे रहा है और लोन फिर इधर से ले कैसे ले रहा है?
हाँ
मतलब इसके पास खुद के पास नहीं है, लेकिन इधर दे भी रहा है उधर ले भी रहा है।
अच्छा, एक और चीज, मतलब कांग्रेस ने जो 90 करोड़ दिए वो वापस नहीं मिले, वो 50 लाख मिले सिर्फ, और बाकी माफ कर दिया लोन।
तो ये तो आपने एक नई और बात बता दिया, ये तो अभी आ, हाँ माफ हो गया।
वो 89.5 करोड़ तो माफ हुआ ना, वो तो लोन माफ हुआ। हाँ,
तो मैं यही तो कह रहा हूं कि ये पूरा का पूरा,
मैं वो इसलिए भी हुआ, अब इसमें राहुल गांधी हैं और सोनिया गांधी हैं, तो और कांग्रेस किसकी, राहुल गांधी और सोनिया गांधी, तो राहुल गांधी सोनिया गांधी राहुल गांधी सोनिया गांधी को पैसा कैसे वापस करेंगे?
देखिए मैं आपको बताऊं, ये तो भारत का हमारा जस्टिस सिस्टम है कि 10 साल तक अभी इनसे केवल पूछताछ हो रही है।
हम्म
मैं एक एग्जांपल देता हूं, अफ्रीका में असली गांधी जी की परपोती ने 3 करोड़ का घोटाला किया था, एक साल में 3 करोड़ वसूला गया, साल, सात साल सजा हो गई।
हम्म हम्म
ये तो नकली गांधी जी अभी 10 साल से केवल पूछताछ हो रही है। एक्चुअल में क्या ढंग का कानून नहीं, ढंग का कानून होता है तो अब तक ये जेल में होते।
सत्याग्रह, सत्याग्रह हो रहा है। अच्छा, मुकेश जी, मुकेश जी जुड़ गए, मुकेश जी।